Hello friends, welcome to SSC coaching centre. गणित की महत्वपूर्ण क्लास लेकर के आया हूं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, नौ की पावर छह प्लस वन में आठ का भाग देने पर शेषफल ज्ञात करो, क्या शेष बचेगा। देखिए मैं यहां पर आपको बता दूं कि जब पावर सम दी जाती है तो क्या करते हैं। पावर अगर सम दी जाएगी तो पावर दो लेंगे या फिर चार। अगर आपको पावर विषम दी जाएगी, ठीक है, पावर अगर विषम दी जाएगी तो पावर एक लेंगे या फिर तीन। क्लियर है। पावर आपकी यहां पर क्या है, छह है, छह का मतलब सम पावर दी गई, तो सम का मतलब क्या है, पहले पावर दो लेंगे। अगर दो रखने से आंसर नहीं आएगा, डिवाइड नहीं होगा तो चार रख लेंगे, ठीक है। तो पावर मेरे पास छह है, सम है तो मैं पावर दो रख लूंगा, तो नौ की पावर मैं क्या कर लूंगा, दो ले लूंगा, प्लस वन। डिवाइड कितने से करना है, भाग करना मुझे आठ से, तो नौ की पावर दो का मान इक्यासी हो जाएगा भाई, इक्यासी, इक्यासी में जोड़ दूंगा एक और डिवाइड कर दूंगा आठ से। इक्यासी में एक जोड़ा कितना हो जाएगा भैया, बयासी, बयासी में मैं आठ से डिवाइड दूंगा तो आठ से अस्सी तक कट जाएगा दस बार में, दो बचा ना, दो बचा, यही तो शेष बचा, शेषफल ही तो पूछ रहा है, तो दो शेषफल बचा हमारा। डी ऑप्शन हमारा सही जवाब हो गया। आगे बात समझ में। अब दो से और चार से कब डिवाइड करते हैं, देखिए जब कोई संख्या ऐसी हो, छोटी संख्या, और यहां दे दे बड़ी संख्या, डिवाइड ना जाए तो फिर चार रख लेते हैं। सेम कंडीशन नीचे होती है, जैसे आपको यहां पावर विषम दे दी गई तो एक रखने से अगर डिवाइड नहीं हो पा रहा तो कोई बात नहीं, फिर तीन रख के देख लेंगे। सबसे पहले दो सम पावर दी गई है तो, और सबसे पहले एक अगर विषम पावर दी गई है तो, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है तिरपन की पावर बयासी प्लस तिरपन में चौवन का भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। मैं फिर से एक बार लिख देता हूं, अगर पावर आपकी सम है तो पावर दो लेंगे या फिर चार, और अगर पावर विषम है, अगर पावर विषम है तो पावर एक लेंगे या फिर तीन, ठीक है। पावर कैसी दी गई है आपको, सम दी गई है ना, तो सम दी गई है तो इसका मतलब दो लेंगे। तो आप क्या करेंगे, तिरपन की पावर दो प्लस तिरपन और डिवाइड कितने से करना है, चौवन से। ये आपका प्रश्न है, ठीक है। अब देखिए तिरपन की पावर दो का मान कितना होता है, अट्ठाईस सौ नौ, अट्ठाईस सौ नौ प्लस क्या करना है, तिरपन पावर दो का मान अट्ठाईस सौ नौ प्लस करना है तिरपन और डिवाइड करना है आपको चौवन से, ठीक है। अट्ठाईस सौ नौ में मैं जोड़ दूंगा तिरपन को तो अट्ठाईस सौ बासठ हो जाएगा, ये अट्ठाईस सौ बासठ हो जाएगा। डिवाइड देना है मुझे चौवन से। दो से इसको भी कटाऊंगा, दो से इसको भी कटाऊंगा, दो से इसको कटाऊंगा तो दो एक कम दो, दो चौके आठ, दो त्रिका छह, दो एक कम दो, और दो से इसे कटाऊंगा तो ये सत्ताईस बार में गया। नौ से कटा लूं, नौ त्रिका सत्ताईस, नौ एक कम नौ, पांच बचेगा तिरपन, नौ पंजे पैंतालीस, ठीक है।
आठ बचेगा इक्यासी, नौ में इक्यासी, ठीक है, नौ में इक्यासी ये कट गया। अब यहां पर एक सौ उनसठ है, यहां पर तीन है, तीन से कटाऊंगा, तीन पंजे पंद्रह और तीन त्रिक्का नौ, पूरा पूरा कट गया भाई। तीन से तिरपन बार में ये पूरा पूरा कट गया, तो शेष हमारा क्या बचा? कुछ कुछ भी तो शेष नहीं बच पा रहा, तो कुछ भी शेष नहीं बचा तो जीरो शेष बचा। भाई इसमें से अगर कुछ बच जाता काटने के बाद जो नहीं कटता तो तो हमारा शेष बचता, लेकिन कुछ भी शेष नहीं बचा तो जीरो हमारा आंसर आ गया, बी ऑप्शन। क्लियर है? अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है चार की पावर इकसठ, चार की पावर बासठ, चार की पावर तिरसठ, चार की पावर चौसठ किससे पूर्णतः विभाजित है? इन ऑप्शन में से कोई संख्या एक ऐसी होगी जो इसको पूरा पूरा काट रही होगी, लेकिन कैसे पहचानेंगे? सबसे पहले तो यह देखिए कि चार की पावर इकसठ है, इसमें भी चार की पावर इकसठ शामिल है, इसमें भी चार की पावर इकसठ है और इसमें भी इकसठ है, तो चार की पावर इकसठ तो कॉमन आ जाएगा, आ गया कॉमन, तो यहां से चार की पावर इकसठ पूरा पूरा चला गया तो एक बचा, चार की पावर इकसठ चला गया तो चार की पावर एक बचा, बासठ में से इकसठ गया है तो एक बचेगा, प्लस चार की पावर इकसठ गया तो चार की पावर दो बचा, चार की पावर इकसठ गया है तो चार की पावर तीन बचा है, ठीक है, चार की पावर इकसठ। अब देखिए ये तो एक है, प्लस चार की पावर एक का मान चार, चार की पावर दो का मान सोलह और चार की पावर तीन का मान चौसठ। क्लियर? जोड़ेंगे चार की पावर इकसठ, सबको जोड़ेंगे, चौसठ सोलह अस्सी, अस्सी चार चौरासी, चौरासी में जोड़ दिया पिचासी, ठीक है, सॉल्व हो गया। अब इस पिचासी को जो ऑप्शन मेरा पूरा पूरा काट देगा वही आंसर है। तो इस पिचासी को पूरा पूरा कौन काट रहा है भाई? पिचासी को कौन काटेगा? पूरा पूरा सत्रह काटेगा, सत्रह पच्चे पिचासी होता है, तो सत्रह ने इस पिचासी को काट दिया, इसका मतलब ये पूरी संख्या आपकी सत्रह से कट जाएगी। सत्रह आपके प्रश्न का सही जवाब है। इस तरीके से किए जाते हैं ये प्रश्न, समझ में आ गई। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है दो की पावर दो सौ तिरपन डिवाइडेड बाई तीन की पावर दो शेषफल क्या होगा? ये प्रश्न है जो आपको अच्छे से सिखाएगा, ठीक है। सम पावर क्या करते हैं, पावर दो लेंगे या फिर चार। विषम पावर, विषम पावर एक लेंगे या फिर तीन। अब देखिए पावर विषम है, अगर एक रखने से आंसर नहीं आया तो पावर तीन रखेंगे, अगर तीन रखने से भी नहीं आया तो पांच रखेंगे, पांच रखने से भी आया तो सात रखेंगे। इस तरीके से विषम संख्याएं बढ़ती जाएंगी। वही यहां पर होगा, दो रखने से आंसर नहीं आया तो चार रखेंगे, चार से भी नहीं आएगा तो छह रखेंगे, छह से भी नहीं आएगा तो आठ रखेंगे। सम संख्याएं बढ़ती जाएंगी। क्लियर है? ये विषम संख्या की सीरीज है, सम की। सम संख्या बढ़ाते चलिए, विषम संख्या बढ़ाते चलिए।
यहां पर पावर विषम है ना, तो मैं सबसे पहले पावर एक रखूं, तो दो की पावर एक का मान दो ही रहेगा और तीन की पावर दो का मान नौ हो जाएगा, तो दो में नौ से भाग जाएगा नहीं जाएगा, तो पावर एक नहीं रखनी, तीन रख लेता हूं मैं। दो की पावर तीन का मान आठ और तीन की पावर दो का मान नौ, तो आठ में नौ से भाग जाएगा नहीं जाएगा, तो पावर तीन भी नहीं रखनी, पावर रख लो अब पांच। तो दो की पावर में क्या रख लू पांच, और तीन की पावर दो कितना हो गया भाई, तीन की पावर दो का मान नौ। दो की पावर पांच का मान होता कितना है, दो की पावर पांच का मान बत्तीस होता है। डिवाइड करेंगे नौ से, ठीक है। अब नौ से डिवाइड करूंगा तो नौ त्रिक का सत्ताईस कट गया, बत्तीस में से सत्ताईस कटा तो पांच शेष बचा कि नहीं बचा, पांच शेष बचा आपका, ठीक है। पांच कहां पर है आपसे पूछ रहा है, पांच शेष बचा, पांच है कहां पे, पांच यहां पर ऑप्शन में दोस्तों नहीं दिया गया है, गलती से ऑप्शन दूसरे टाइप हो गए। शेषफल पूछ रहा है ना, तो गलती से ऑप्शन दूसरे टाइप हो गए हैं, लेकिन आंसर आपका पांच ही है, ठीक है, यही आपका आंसर है, ठीक है। गलती से ऑप्शन दूसरे टाइप हो गए जिसमें पांच नहीं दिया गया, कोई बात नहीं, ऑप्शन की तरफ मत जाइए, जब गलत ऑप्शन दिए गए तो ऑप्शन की तरफ मत जाइए, आपका जो सही आंसर आया कैलकुलेशन के बाद उसी पर आप टिक करेंगे, वही आपका ओके है, ठीक है। जैसे यहां पे पांच, ये आपका ओके है, क्लियर है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है तीन की पावर नौ हजार चार सौ पंद्रह है और यहां पर बटे में अस्सी है, तो शेषफल क्या होगा। पावर को आप ध्यान से देखेंगे तो पावर क्या है दोस्तों आपकी, सम है कि विषम, विषम है तो तीन की पावर सबसे पहले एक रखेंगे तो तीन की पावर एक का मान तीन, तीन में अस्सी से भाग जाएगा नहीं जाएगा, कोई बात नहीं, नहीं जा रहा तो कोई दूसरी पावर रखो। विषम कौन सी पावर हो जाएगी, तीन की पावर तीन रखेंगे, तीन की पावर तीन का मान सत्ताईस, अस्सी से भी डिवाइड नहीं जाएगा, सत्ताईस में तो हटा दो से भी। फिर क्या रखेंगे भाई, देखिए विषम पावर है ना, मैं आपको क्लियर करूं भाई, विषम पावर है, पावर विषम है तो एक रखेंगे, तीन रखेंगे, पांच रखेंगे, सात रखेंगे, नौ रखेंगे, ऐसे बढ़ते जाएंगे। एक रखने से आंसर नहीं आ रहा, तीन रखने से यहाँ पांच रखेंगे, तो तीन की पावर हम पांच रखेंगे तो तीन की पावर पांच कितना होता है भाई, तीन की पावर पांच बटे में क्या है अस्सी, तीन की पावर पांच का मान कितना होता है चार सौ पांच होता है भाई, और बटे में कितना है हमारा अस्सी। अब कटा दो, पांच से में से कटा दूंगा सोलह बार में, पांच से से कटा दूंगा, पांच अट्ठे चालीस, पांच एकम पांच इक्यासी हो गया, सोलह पंजे अस्सी कट गया, इक्यासी में से अस्सी कट गया तो एक शेष बचा, कितना शेष बचा, एक शेष बचा। तो आपको मैंने ई ऑप्शन यहां पर अलग से दिया गया है, ये आपका सही जवाब है, ठीक है। क्योंकि यहां पर भी क्या हुआ था कि यहां पर भी आपके जो चार ऑप्शन थे उसमें एक नहीं था, यहां पर भी ऑप्शन गलत लिख दिए गए हैं। तो मैंने देखा, पहले चेक किया मैंने इस प्रश्न को, तो मैंने देखा इसका आंसर तो एक आ रहा है लेकिन एक ऑप्शन में नहीं है, तो फिर मैंने इसको बढ़ाया गया। पिछले प्रश्न की जैसे यहां पर भी गलत ऑप्शन थे, कोई बात नहीं, आपका आंसर एक है, यही बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का योग 40 है तथा उनका अंतर 6 है तो बड़ी संख्या क्या होगी? देखिए सबसे पहले बड़ी संख्या निकाल लीजिए, दोनों बताऊंगा बड़ी संख्या छोटी संख्या कैसे निकालते हैं मैं आपको बता दूं। जो आपके पास योग है वो ले लीजिए, योग कितना आपके पास 40, और जो अंतर है वो ले लीजिए, अंतर कितना आपके पास 6 है। बड़ी संख्या जब निकालते हैं तो दोनों को जोड़ते हैं, 40 और 6 46। बड़ी संख्या जब निकालते हैं तो दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड, दो से अगर मैं डिवाइड कर दूं इसको तो 23 बार में जाएगा, तो बड़ी संख्या होगी आपकी 23। अगर छोटी संख्या आपको निकालनी है तो जो योग है वो ले लेंगे, योग कितना आपके पास इस प्रश्न में 40 है, अंतर कितना है इस प्रश्न में 6 है। बड़ी संख्या के लिए दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड और छोटी संख्या के लिए दोनों का अंतर करके दो से डिवाइड, दोनों का अंतर तो 40 में से 6 जाएगा कितना 34। अब दो से डिवाइड करो कितना 17। पूछा क्या गया है बड़ी संख्या क्या होगी, बड़ी संख्या तो आपकी 23 हो जाएगी, बड़ी संख्या 23 हो जाएगी, लेकिन दोनों सीख लिया हमने, छोटी संख्या और बड़ी संख्या निकालना, ठीक है, आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का योग 36 है तथा उनका अंतर 12 है तो छोटी संख्या क्या होगी? क्या निकालना भाई, छोटी संख्या कैसे निकालेंगे? जो योग है उसे लिख लो, योग है आपके पास 36, और जो अंतर है उसे लिख लो, अंतर है 12। छोटी के लिए क्या करते हैं, दोनों का अंतर करके दो से डिवाइड, 36 में से 12 जाएगा तो कितना बचेगा 24। दोनों को जोड़ के क्या करेंगे, दो से डिवाइड, तो आपका आंसर 12। छोटी संख्या क्या निकल के आ जाएगी 12। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो गया। क्लियर है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का योग 75 है और उनका अंतर 25 है तो दोनों का गुणनफल क्या होगा? भाई दोनों का गुणनफल पूछ रहा है तो दोनों संख्या निकालनी है हमें, इसमें बड़ी संख्या और छोटी संख्या दोनों निकालनी है। तो सबसे पहले बड़ी संख्या मैं निकाल लूं, योग मेरे पास कितना है 75 और अंतर मेरे पास कितना है 25। तो बड़ी संख्या कैसे निकालते हैं, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड, दोनों को मैं जोड़ूंगा कितना हो जाएगा भाई 100, और दो से डिवाइड करूंगा तो कितना हो जाएगा 50। तो बड़ी संख्या मेरी 50 हो गई। अब मैं निकाल लूं छोटी संख्या, कितना है भैया 75, अंतर कितना है 25। तो बड़ी तो निकालते हैं दोनों को जोड़ के और छोटी निकालते हैं दोनों का अंतर करके। तो दोनों का अंतर कर लूं, 75 में से 25 जाएगा बचेगा 50, और दो से डिवाइड कर लूं तो छोटी संख्या मेरी 25 निकल के आ गई। अब दोनों संख्याओं को क्या पूछ रहा है, गुणनफल। मेरे पास पहली संख्या 50 है, बड़ी संख्या छोटी संख्या 25 है, दोनों का गुणनफल पूछ रहा है तो दोनों का गुना कर दो, ठीक है। 25 का गुना 5 से करूंगा तो 125 और एक ही जीरो आ जाएगा, मतलब 1250 दोनों का गुना हो गया 1250। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही। अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, कोई संख्या 35 से उतनी ही बड़ी है जितनी वह इकहत्तर से छोटी है, तो वह संख्या क्या है? मैंने बहुत बार इस प्रश्न को कराया है, तो इस बार मैं ये प्रश्न आपको होमवर्क के लिए दूंगा। ठीक है, आप मुझे कमेंट करके बताइए इस प्रश्न का आंसर क्या आएगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।